धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. एक बड़ी खबर आ रही है, भाजपा का एक मंत्री कह रहा है मुर्गा मत खाओ, बकरी मत खाओ, मछली मत खाओ, Beef khao. जी हां, भाजपा का मंत्री कह रहा है। तो बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि कौन है मंत्री। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस मंत्री को इस तरीके का बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई। और तीसरा सवाल ये पैदा होता है कि आखिर कहाँ से आ रही है ये खबर। तो जब आप ये जानेंगे ये खबर कहाँ से आ रही है तो आपको पता चल जाएगा कि असम और मिजोरम के बीच ही विवाद नहीं चल रहा है, असम का और भी कई सारे राज्यों से विवाद चल रहा है और लग रहा है कि केंद्र में बैठी मोदी सरकार इस पूरे मामले को हल्के में ले रही है। जैसे आप कह सकते हैं, पहले लोगों को लड़ाया, नफरत फैला फैला के, फिर जातियों को लड़ाया और अब राज्यों को लड़ाने का काम कर रहे हैं। तो शायद उलझाए रखने में लोगों को ऐसे ही इनको मज़ा आता है और ये आराम से अपनी सत्ता करते रहते हैं। छोड़ते हैं खैर इनकी कहानी को, खबर की तरफ चलते हैं। तीन हिस्सों में पूरी खबर आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले बड़ी खबर से आपको रूबरू कराते हैं। तो एनडीटीवी इंडिया और जनसत्ता की रिपोर्ट के मुताबिक मेघालय में BJP ke Mantri, सब लोग जानते हैं मेघालय में बीजेपी की सरकार है, इसके लिए ये दलील देने की जरूरत नहीं कि जनसत्ता और एनडीटीवी बता रहे हैं कि वहाँ बीजेपी की सरकार है और वहाँ के मंत्री ने बयान दिया। तो सीधा सीधा बीजेपी की सरकार है मेघालय में, वहाँ के जो मंत्री हैं, नाम छपा है उनका सोनबर शुलई। सोनबर सुलई का कहना है कि वो लोगों से कह रहे हैं कि मुर्गा मत खाइए, यानी कि मीट अगर खाना है मुर्गा मत खाइए, बकरा मत खाइए, मछली मत खाइए, मीट खाना है तो Beef खाइए। ज़्यादा से ज़्यादा मैं लोगों को इसके लिए प्रेरित कर रहा हूँ। ये सब करने के पीछे मेरा मकसद ये है कि लोगों में जो धारणा फैल रही है कि बीजेपी सरकार Beef पर रोक लगा सकती है, यानी कि गाय के मांस पर रोक लगा सकती है, हम ऐसा कुछ नहीं करने जा रहे हैं। मैं उसी धारणा को तोड़ने के लिए ये सब कुछ कर रहा हूं। मैं साफ बता देना चाहता हूं कि हम असम के मुख्यमंत्री से बात कर रहे हैं ताकि पशुओं के बॉर्डर पर आवागमन में कोई दिक्कत ना पैदा हो। ये बड़ी खबर छपी है। साथ ही आगे वो कहते हैं कि हमें हमारे लोगों की सुरक्षा के लिए, हमारी सीमाओं की सुरक्षा के लिए पुलिस बल का इस्तेमाल करना चाहिए। मैं मिजोरम की पुलिस की तारीफ करता हूं कि उसने अपनी सीमा और अपने लोगों की रक्षा के लिए हथियार चलाए और असम के साथ जो भी कुछ हुआ, लेकिन मैं मेघालय की पुलिस की आलोचना भी करता हूं जो इस तरीके से नहीं करती है, जबकि हमारे यहाँ के लोग अपनी सीमाओं की रक्षा करने में खुद लगे रहते हैं। बता दें आपको, जिस तरीके से मिजोरम असम की सीमा से लगता है, उसी तरीके से मेघालय भी असम की सीमा से लगता है और उसका काफ़ी लंबा चौड़ा बॉर्डर।
असम को छूते हुए चलता है। तो ये तो ये खबर आपके सामने आए, आपके जहन में कई सारे सवाल पैदा हो सकते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें फिर बाद में सवालों पर जोर डालेंगे। बताया जा रहा है कि पिछले हफ्ते ही इनको मंत्री बनाया गया है, कैबिनेट मंत्री बने हैं। उसी के बाद इन्होंने एक बयान दिया था कि हर शख्स को भारत का लोकतंत्र जो है, भारत का संविधान जो है, वो अपने हिसाब से खाने पीने की आज़ादी देता है, वो अपनी पसंद का खाना खा सकता है। लेकिन जब इस हफ्ते की बारी आई तो इस हफ्ते इन्होंने बयान में अपने साफ कर दिया कि मुर्गा मत खाइए, बकरा मत खाइए, मांस मछली मत खाइए, अगर मांस ही खाना है तो आपको Beef खाइए। पशुपालन और पशु चिकित्सा मंत्री बनाए गए हैं सनबोर शुलाई, और उनका ये बयान काफ़ी प्रमुखता से दिखाया और चलाया जा रहा है। क्या कहलाता है उनका ये बयान, इसके कुछ मायने समझ लेते हैं। देखिए, इनके बयान के अगर आपको मायने समझने हैं तो आपको एक खबर पे नज़र डालनी पड़ेगी जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। ये खबर जो अखबारों में छपी है वो छपी है तेरह जुलाई को। इस खबर के मुताबिक असम की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पास कर दिया। उस प्रस्ताव पास करने के बाद साफ कर दिया कि असम के अंदर अब जहाँ पर सिख कम्युनिटी के लोग रहते हैं, जैन कम्युनिटी के लोग रहते हैं या हिंदू कम्युनिटी के लोग रहते हैं, वहाँ पर Beef नहीं बेचा जाएगा। वहाँ पे Beef नहीं बेचा जाएगा, मतलब पूरे असम में बेच सकते हैं लेकिन वहाँ पे नहीं बेचा जाएगा, एक आ जा। यही नहीं, इसके अलावा जो धार्मिक स्थल हैं उनके आसपास करीब पाँच किलोमीटर के दायरे में भी Beef बेचने की, मतलब और बेच सकते हैं, Beef नहीं बेच सकते, Beef बेचने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। यही नहीं, डॉक्टर की इजाज़त के बगैर, यानी डॉक्टर से सर्टिफिकेट लेके बगैर किसी भी पशु को काटा नहीं जाएगा। पहले उससे परमिशन लेनी पड़ेगी। अलग बात है कि वह गाय या बछड़ा होगा तो वो परमिशन नहीं देगा। इसके अलावा चौदह साल से कम के मवेशी को काटने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये तमाम शर्तें उसमें लगाई हैं। साथ ही इसमें कहा गया है कि ऐसे लोग अगर पकड़े जाएंगे कानून का उल्लंघन करते हुए उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। यही नहीं, पशुओं की तस्करी को रोकने के लिए भी जो है कानून को सख्त किया गया। एक ज़िले से एक ही ज़िले के अंदर, यानी कि उस ज़िले से उसी ज़िले के अंदर आप आसानी से ले जा सकते हैं। इसके अलावा अगर एक ज़िले से दूसरे ज़िले में ले जा रहे हैं तो भी आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कहा गया है कि असम मवेशी संरक्षण अधिनियम था उन्नीस सौ साठ पचास का, उसको संशोधित किया जाना ज़रूरी था, इसलिए उसको संशोधित करके बना दिया गया है असम मवेशी संरक्षण अधिनियम दो हज़ार इक्कीस। इसी के बाद चिंता जता रहा है मेघालय, क्योंकि असम में बीजेपी की सरकार है और बीजेपी की जो हेमंत बिस्वा सरकार है वो अपने आप को हिंदुत्व के एजेंडे पर आगे बढ़ाने की बात कर रही है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि पूर्वोत्तर की जो भौगोलिक स्थिति है, जो सांस्कृतिक स्थिति है, वहाँ पे Beef खाने को बुरा नहीं माना जाता। जैसे आपने किरण रिजिजू, जो इस वक्त भी केंद्र सरकार में कैबिनेट मंत्री बना दिए गए हैं, उन्होंने भी कहा था मैं Beef खाता हूँ तो क्या होगा। आपने देखा होगा गोवा में जो सरकार है वहाँ मनोहर पर्रिकर ने कहा कि हम अपने लोगों के लिए Beef की कमी नहीं होने देंगे। तो वहाँ की सामाजिक और जो भौगोलिक स्थिति है, धार्मिक स्थिति है, जो भी कुछ है, उसके वजह से वहाँ Beef खाने को बुरा नहीं माना जाता है। तो बगल का राज्य जो अपने आप को ही कह रहा है कि पूर्व उत्तर के सात आठ राज्यों का मैं मुख्य द्वार हूँ, वहाँ पे Beef पे पाबंदी लगाने की तरफ हेमंत बिस्वा सरकार बढ़ रही है। तो मेघालय में चिंताएं बढ़ना लाजमी है। तो इसलिए पिछले हफ्ते बयान दिया वहाँ के पशुपालन और चिकित्सा मंत्री ने कि ऐसा है, लोगों को अपनी पसंद के खाने की इजाज़त है और संविधान इसकी इजाज़त है। तो इस बार उन्होंने खुल के कहा कि मैं लोगों से कह रहा हूँ, मुर्गा छोड़ें, मछली छोड़ें, बकरा छोड़ें, अगर उन्हें मांस ही खाना है तो Beef का मांस खाएं और हम यहाँ गाय के कटान पे किसी तरीके की कोई रोक नहीं लगाने जा रहे हैं, क्योंकि असम में हो रही इस गतिविधि को लेके हुए चर्चा मेघालय में चल रही थी कि यहाँ पर Beef पर रोक लगाई जा सकती है। अब एक दिलचस्प खबर और आपके सामने रख रहा हूँ, उसे देख लीजिए। ये जनसत्ता पर खबर छपी है। इसमें कहा गया है कि गो हत्या और नशीले पदार्थ की तस्करी पर रोक लगाने की तिलमिलाहट की वजह से मिजोरम ने यह हमला किया है। कई दिन पुरानी ये खबर है, लेकिन इस खबर को इसी से जोड़ के देखना जरूरी है। हेमंत बिस्वा शर्मा का ये बयान और ये कहना कि हमने अपने यहाँ जिस तरीके से गो हत्या पर रोक लगाई है, जिस तरीके से हम लोग, जो है नशीले पदार्थों की तस्करी पर रोक लगा रहे हैं, उसी की तिलमिलाहट की वजह से मिजोरम जो है वो हमारे ऊपर हमला कर रहा है। तो इसके दो मायने निकल सकते हैं। क्या मिजोरम के अंदर गोमांस खाने वाले ज़्यादा लोग हैं, वो तिल मिला गए हैं इस वजह से क्योंकि असम में पाबंदी लगी, तो क्या असम से मांस वहाँ पे जाता है तब वो लोग खाते हैं, या उनके यहाँ मांस काटने की या स्लाटर हाउस की कोई व्यवस्था नहीं है, ये कहना चाह रहे हैं। दूसरा, उनका ये कहना है कि नशीले पदार्थों की तस्करी पे हमने रोक लगा दी है, तो इसका मतलब वो क्या कहना चाहते हैं कि मिजोरम के लोग जो हैं ज़्यादा नशेड़ी हैं, वो ज़्यादा नशा करते हैं। अब इनके यहाँ से जो नशा वहाँ सप्लाई किया जाता था वो वहाँ नहीं जा पाएगा तो उनको दिक्कत खड़ी होगी, इसलिए तिलमिलाहट में वो हमला कर रहे हैं। ये दोनों चीज़ें भी इनको क्लियर करनी चाहिए थी, लेकिन सवाल खड़ा होना लाजमी और विवाद रुकने का नाम नहीं ले रहा। ये खबर सिर्फ हमने फोकस की मेघालय और असम के बीच पैदा हुए ताज़ा विवाद को लेकर। इसके अलावा आप जानते ही हैं कि असम और मिजोरम के बीच लगातार विवाद बढ़ रहा है, उस पर भी ये खबर आपके सामने रखेंगे, उसका इंतजार कीजिएगा। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसी किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।